आपने कई बार रेसिपी बनाई होगी, लेकिन आज मैं बनाने वाली हूँ अंडा करी की बिल्कुल ही स्पेशल वाली रेसिपी, बिल्कुल ही अलग तरीके से। पूरी प्रोसेस के लिए आप इस वीडियो को पूरा देखिए। बहुत ही tasty hotal dhaba restaurant में भी आपको ये रेसिपी नहीं मिलने वाली है। तो सबसे पहले इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, सबसे पहले मिक्सर के पोट चाहिए और धनिया के पत्ते। जी हाँ दोस्तों, धनिया के पत्ते आपको ज़्यादा लेने हैं। ये देखिए सात से आठ मैंने अंडा करी का इस्तेमाल किया है। और ये देखिए धनिया के पत्ते अच्छे से ले लेने, धो के प्रेस करके, और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, और आपको डालने हैं हरी मिर्च। ये हरी वाली ग्रेवी बनती है, इसीलिए आपको हरे मिर्च का इस्तेमाल करना, जितना तीखा करना है आपको हरी मिर्च से ही करना है। तो तीन से चार मैंने हरी मिर्च को लिया है। टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने डाल दिया सात से आठ पुदीना के पत्ते। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। अगर आपके पास नहीं है, सूखे वाले हैं तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए सभी चीज़ डाल दी हैं। थोड़ा सा ग्रेवी को टेस्टी बनाने के लिए मैंने डाल दिया इसमें सफ़ेद वाले तिल। लगभग डेढ़ चम्मच के करीब मैंने सफ़ेद वाले तिल डाला है। नहीं है तो काजू तीन से चार ले लेना है और उसको भी पीस लेना है। और हाँ, पीसने समय आपको एक बात का याद रखना है, इसमें बिल्कुल ही ठंडा पानी डाल के पीसना है, नहीं तो आप बर्फ़ के टुकड़े भी डाल के पीस सकते हैं। उसके बाद मैंने लिए हैं प्याज, और दो प्याज डालने के बाद डेढ़ चम्मच कम से कम मैंने जीरा लिया है और डेढ़ चम्मच मैंने धनिया का इस्तेमाल किया है। उसके बाद सभी चीज़ों को पीस लेना है। और ये देखिए सात से आठ मेरे अंडे तैयार है और अच्छी तरह से आपको कट लगा देना है। कट लगाएंगे तो जब इसे भूनेंगे ना, फ्राई करेंगे तो बिल्कुल भी नहीं उड़ेंगे और अच्छी तरह से ये रेसिपी बन के तैयार हो जाएगी। तो अंडे को उबाल लेना है और जितने भी छिलके हैं सब हटा लेने हैं और इसी तरह सबसे पहले आपको कट कर देना है। तो ये देखिए सात से आठ मेरे पास अंडा करी है और सभी को मैं अच्छी तरह से इसे कट लगाने वाली हूँ। अब इसे कैसे फ्राई करना है और ग्रेवी इसकी कैसे टेस्टी बनती है पूरी जानकारी मैं देने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको कढ़ाई को बहुत ही अच्छी तरह से गर्म करना है और इस रेसिपी को मैंने बनाया है तेल में, तो तेल अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। सरसों तेल का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो रिफाइंड तेल में भी बना सकते हैं या फिर चाहे आधा बटर और आधा रिफाइंड तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये देखिए सबसे पहले आपको दो से तीन मिनट लगेंगे, हल्का से इसको सेक लेना, ऊपर से हल्का सा स्पॉट दिखना चाहिए, ज़्यादा इसको क्रिस्पी नहीं करना है। और ये देखिए दो से तीन मिनट में अच्छी तरह से ये हल्के से सीख चुके हैं। उसके बाद फिर वही तेल में अब मैं डालने वाली हूँ, ये देखिए प्याज जो पीसे थे ना, सबसे पहले आपको प्याज डालना है और प्याज डाल के अच्छी तरह से आपको भून लेना बहुत ही ज़रूरी है। भूनेंगे तभी इसका जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छा सा बढ़ के आता है, इसीलिए भूनना बहुत ही ज़रूरी है। तो भूनने का काम चार से पाँच मिनट का होगा और जितने में ये देखिए अच्छे तरह से महकने लगे या फिर तेल अलग हो जाए और मसाले अलग हो जाए, तब समझ लीजिए आपके जो मसाले हैं अच्छी तरह से परफेक्टली भून चुके हैं। बिल्कुल घरी वाली अफगानी अंडा करी की ये रेसिपी बनने वाली है। अंडा करी की मैंने बहुत सारी रेसिपी डाल रखी है, नहीं देखी है तो मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट तरीके से मैंने बनाई है और ये बिल्कुल ही अलग तरीका है। तो ये देखिए मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं। उसके बाद मैंने डाल दिए हरे वाले पेस्ट को, जो धनिया और पुदीना पीसे थे ना, बस उसे डाल दिया है। और हाँ, धनिया पुदीना पीसे तो ठंडे पानी से पीसिएगा, तभी इसका जो कलर है बहुत ही अच्छा सा आता है। और हाँ, एक बात आपको और ध्यान देनी है, नमक अभी ऐड नहीं करना है।
अगर नमक अभी ही डाल देंगे तो ये कलर नहीं रहेगा और कलर बिल्कुल ही काला हो जाएगा, इसलिए नमक आपको बाद में करना है और पीसने समय सिर्फ ठंडे पानी का इस्तेमाल करना है। लास्ट में देखिए भूनने के बाद आपको डाल देने कसूरी मेथी, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। उसके बाद हल्का सा हल्दी पाउडर डालना है, बिल्कुल हल्का सा डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। थोड़ा सा मैंने काली मिर्च का पाउडर डाला है और थोड़ा सा मैंने डाल दिया है जीरा का पाउडर। ये देखिए बहुत ही मात्रा कम रखी है और सभी चीज़ों को डाल के अच्छी तरह से भून लेना है। मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं और पेस्ट से बहुत ही अच्छी सी महक आने लगेगी, तब आपको डालना है एक स्पेशल मसाला। जी हाँ दोस्तों, पाँच से दस रुपये में आराम से मार्केट में मिल जाएगी। अगर आपके घर में नहीं है तो आप पैकेट वाले भी ले सकते हैं। और ये देखिए अच्छी तरह से मसाले को भून लिया है। अब इसे टेस्टी बनाने के लिए और कम मेहनत में बेटर खाना बनाने के लिए आपको डाल देने हैं दो से तीन चम्मच मैंने डाल दिए हैं इसमें चिकन मसाला। जी हाँ दोस्तों, चिकन मसाला से इसका जो फ्लेवर है ना बहुत ही गजब का आता है। अगर आपके पास अंडा करी मसाला है तो अंडा करी मसाला भी डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। तो दो से तीन चम्मच मैंने डाला है। आप पाँच पाँच रुपये छोटा पैकेट लेंगे ना, उसमें भी ये रेसिपी बन जाएगी। और ये देखिए मसालों को भी अच्छी तरह से भून लिया है और गैस की फ्लेम बिल्कुल ही कम कर देनी है और कम ही में इसको जो ग्रेवी है, ग्रेवी को अच्छी तरह से इसे पकाना है। ये देखिए बहुत ही अच्छा सा टेक्सचर आ चुका है हमारी ग्रेवी में, आप देख सकते हैं। और हाँ, इस रेसिपी को आप सब्सक्राइब करके भी रख लीजिए। मेरे चैनल में बहुत सारी मैंने अंडे की रेसिपी डाल रखी है, बिल्कुल ही डिफरेंट वैरायटी की। अगर सब्जी भी आपकी टेस्टी नहीं बनती है तो मेरे चैनल में बहुत सारी मिल जाएगी, बिल्कुल ही अलग-अलग तरीके से नाश्ता सभी चीज़ आपको मिल जाएगा। और ये देखिए स्वाद अनुसार नमक डाल देना है। और ये देखिए ग्रेवी का टेक्सचर देखिए बहुत ही गजब की बनती है। और हाँ, अगर मैंने तिल इस्तेमाल किया है नहीं है तो आपको क्या करना है, काजू का इस्तेमाल करना है। सभी जानकारी मैंने पूरी अच्छी तरह से दे दी है। और ये देखिए गैस की फ्लेम आपको थोड़ी सी मीडियम रखनी है और इसे कवर करके थोड़ी देर पका लेना है। उसके बाद क्या करना है, थोड़ी सी स्लो आँच में भी पकाना है, तभी इसका जो परफेक्ट सा कलर आता है। और ये देखिए बहुत ही टेस्टी वाली अंडा की बहुत ही टेस्टी वाली करी की रेसिपी तैयार हो चुकी है। अगर आपको रेसिपी पसंद आती है तो एक लाइक अभी ही कर सकते हैं।
अरबी को इस रेसिपी को खाने के बाद हमेशा आप यही रेसिपी ट्राई करने वाली, ये मेरी गारंटी है। अगर कोई भी तरह की आपकी अरबी हो और गल नहीं पाती है, वो टेस्ट नहीं आ पाता है ना, तो एक बार इस रेसिपी को ज़रूर बना के देखिए। तो सबसे पहले आपको लेना है अरहर के दाल। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ही अलग तरीके की रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो सौ ग्राम मैंने अरहर के दाल लिए हैं और सौ ग्राम ही आपको अरबी को लेना है। दोनों की मात्रा बराबर होनी चाहिए। ये देखिए बहुत ही कम गल रहे थे मेरे अरबी, हमेशा क्या हो जाते हैं लंबे लंबे अगर अरबी लाएंगे तो अच्छी तरह से गल जाएंगे, और अगर कभी गोल चुन के ले आए ना तो वो बात नहीं आ पाती है और कभी-कभी वो अरबी में टेस्ट भी नहीं आ पाता है। लेकिन अगर आपके पास भी ऐसी शिकायत आती है ना तो अरबी की जो शिकायत है वो ख़त्म हो जाने वाली है इस रेसिपी को बनाने के बाद। तो सबसे पहले आपको जो तेल में बनाते हैं आपको सबसे पहले तेल लेना है। ये देखिए मैंने तेल डाल दिया है, प्रेशर कुकर का इस्तेमाल कर रही हूँ मैं, और उसमें मैंने आधा प्याज कट करके डाल दिया है। प्याज को आपको दो से तीन मिनट अच्छी तरह से भून लेने पड़ेंगे, तभी इसका जो टेस्ट है ना बिल्कुल ही डिफरेंट आता है। ज़्यादा क्रिस्पी भी नहीं करना है प्याज को, नहीं तो क्या हो जाएंगे वो कड़वापन टेस्ट आ जाता है। इसलिए बिल्कुल ही अलग तरीके से मैं इस रेसिपी को बनाने वाली हूँ। हरी मिर्च है तो हरी मिर्च को जरूर डालिएगा। मैंने दो हरी मिर्च को कट करके डाल दिया, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। हरी मिर्च के बिना कोई भी सब्जी आपकी स्वाद नहीं बनती है, इसलिए कोशिश करें जरूर डालने की। एक चम्मच मैंने अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया, बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। नहीं डालते हैं ना अगर दाल में ये अदरक और लहसुन का पेस्ट है तो ज़रूर डालिएगा। आधा चम्मच अदरक का पेस्ट था, आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट था। एक बड़ी साइज़ की मैंने टमाटर डाली है। अगर आपको टमाटर के बिना अरबी अगर आपके घर में टमाटर नहीं है और अरबी बनाने का मन है तो कैसे बनाना है, वो भी वीडियो मैंने डाल रखी है और बहुत लोगों ने उसे बहुत ही ज़्यादा अगर आपने नहीं देखी है तो एक बार जाकर ज़रूर देखिए। मसूर दाल के साथ मैंने उस अरबी को बनाया है और बहुत सारी मैंने अरबी की रेसिपी डाल रखी है मेरे चैनल में, जाके आप देख सकते हैं, बिल्कुल ही डिफरेंट डिफरेंट तरीके की। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने अरबी को भुना है, उसके बाद स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। नमक डाल के आपको उसके बाद डालना है हल्दी पाउडर। तो छोटे चम्मच का अगर इस्तेमाल कर रहे हैं तो आधा चम्मच काफ़ी होंगे और ये अगर मसाले वाले जो छोटे चम्मच होते हैं ना उसका इस्तेमाल कर रहे हैं तो उससे भी आप अपने हिसाब से मात्रा ले सकते हैं। तो मिर्ची पाउडर मैंने लिया है, जीरा पाउडर लिया है, धनिया पाउडर लिया, आप मात्रा देख सकते हैं। अगर नॉर्मल वाले चम्मच ले रहे हैं तो आधा आधा चम्मच आपको ले लेने हैं और अच्छी तरह से फिर मसाले के साथ इसे भून लेना है। टमाटर के बिना ये रेसिपी नहीं बनती है और बिना टमाटर के आप बनाना चाहते हैं तो मसूर दाल वाली जो रेसिपी है ना जाके ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल ही अलग सा फ्लेवर आएगा। उसके बाद मैंने डाल दिया है दाल को। ये देखिए दो दाल को क्या किया मैंने, एक से दो पानी से अच्छी तरह से धो लिया है और दाल को भी इसी साथ में डाल देने वाले। बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। कई बार क्या होते हैं ना, बहुत लोग दाल बना लेते हैं उसके बाद अरबी को पका के डालते हैं, लेकिन वो प्रोसेस बिल्कुल ही बेकार होता है। अगर कभी भी उस तरीके से आप बनाए हैं और वो टेस्ट नहीं आता है ना तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। और ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने भून लिया है। भूनने का समय तीन से चार मिनट का कम से कम होना चाहिए। उसके बाद आपको डाल देना है पानी जितने में आपके दाल अच्छी तरह से कुक हो जाए और ये देखिए अरबी भी अच्छी तरह से पक जाए। अगर आपको प्रेशर कुकर का मात्रा आपको नहीं मालूम है कि कितना पानी डालना है, कितना दाल डालना है, तो बहुत सारी ऐसे वीडियो है हमारे चैनल में, आप देख सकते हैं। लेकिन आपको अगर सिंपल से मैं बता रही हूँ तो अरबी और दाल अच्छी तरह से डूब जाने चाहिए और कम से कम इसे दो सीटी आने तक पका लेना पड़ेगा। ये देखिए दो सीटी आने के बाद अब मैं चलिए खोल के दिखाती हूँ। तो ये देखिए अच्छी तरह से दाल भी कुक हो चुके हैं और अरबी भी अच्छी तरह से पक चुकी है और अच्छी तरह से मैश करके हल्का सा मैश करना है और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर देना है। अभी अब मैं इसे और भी टेस्टी बनाने वाली हूँ, तो वो चीज़ क्या डालने वाली हूँ, कौन सी सीक्रेट रेसिपी है जिससे इस सब्जी का जो टेस्ट है, सब्जी प्लस दाल का, वो बढ़ जाने वाला है। तो चलिए अब मैं वो भी जानकारी देने वाली हूँ। तो दाल और अरबी को अच्छी तरह से आपको मिक्स कर लेना है। ये देखिए दाल की कमी भी पूरी हो जाएगी इस रेसिपी को बनाने के बाद। चावल और रोटी के साथ आप आराम से खा सकते हैं। तो उसके बाद ये लेना है करची और करची में मैंने फिर से सरसों का तेल डाल दिया है, ज़ीरा डाल दिया है और दो सूखी लाल मिर्च आपको डाल देनी है। बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है, बिल्कुल ही सौंधापन फ्लेवर आ जाएगा। और उसके बाद थोड़ी सी हींग डाल देने हैं। हींग डालने से इसका फ्लेवर और भी बढ़ जाएगा। और आपके पास अगर मेथी है तो मेथी के पत्ते ज़रूर डालिएगा। और फिर मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाली है और यही बीच आपको गैस की फ्लेम तुरंत ही बंद कर देनी है, नहीं तो क्या हो जाएँगे, मिर्ची जल जाएगी और वो टेस्ट नहीं आ पाएगा। और ये देखिए मैंने छौंका मार दिया है और तुरंत ही इसे कवर कर देना। कवर करेंगे और एक से दो मिनट के बाद ही इसे खोलना है। बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर आता है। कभी भी इस तरीके की अरबी की रेसिपी नहीं बनाई है ना दाल और अरबी की, तो एक बार ज़रूर बनाइएगा, सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी और सभी लोग आपसे ये रेसिपी पूछेंगे कि कैसे बनाया, आखिर इतनी टेस्टी ये कैसे बन सकती है ये अरबी की रेसिपी। और आप उसे आप ज़रूर बताइए और आप चाहे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो मिलते हैं फिर से नेक्स्ट रेसिपी में।
कई बार आपने सफ़ेद मटर की चाट, रगड़ा चाट रेसिपी खाई होगी, लेकिन आज मैं आपको सफ़ेद मटर की सब्जी की रेसिपी बताने वाली हूँ। अगर इससे पहले कभी नहीं बनाई है तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो सबसे पहले आपको सफ़ेद मटर का इस्तेमाल करना है। ये देखिए, सफ़ेद मटर को क्या किया है, दो सीटी आने तक इसे आपको अच्छी तरह से पका लेना है। सबसे पहले चार से पाँच घंटे इसे अच्छी तरह से भिगोना है। उसके बाद दो सीटी लगा के इसे अच्छी तरह से पका लेना है, थोड़ा सा सोडा डाल के। अगर सोडा इस्तेमाल नहीं कर रहे तो चार सीटी में ये अच्छी तरह से कुक हो जाएगी और सफ़ेद मटर पक के तैयार हो जाएंगे। इसमें मैंने नमक डाला है और थोड़ा सा आलू भी अच्छी तरह से डाल दिया था और हल्दी डाल दिया था। उसके बाद एक कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई में मैंने डाल दिया है तेल। लगभग मेरे पास डेढ़ सौ ग्राम सफ़ेद मटर का इस्तेमाल किया है और एक बड़ी साइज़ की मैंने प्याज कट करके डाल दी है। ये देखिए, प्याज को अच्छी तरह से क्या करना है, भून लेना है। मसाले में प्याज जितनी अच्छी तरीके से भूनेंगे उतना इसका टेस्ट बढ़ जाएगा। तो ये देखिए, जितने भी एक्स्ट्रा पानी है प्याज के वो आपको सुखा लेने पड़ेंगे। उसके बाद मैंने इस्तेमाल किया है अदरक का। जी हाँ दोस्तों, दो चम्मच घिस के आपको अदरक का इस्तेमाल करना है, दो बड़े साइज़ की टमाटर का इस्तेमाल करना है। बहुत ही चटकारेदार और बिल्कुल ही टेस्टी वाली रेसिपी बनती है। अगर कभी नहीं बनाए हैं इस तरह की सफ़ेद मटर की सब्जी तो एक बार ज़रूर बनाइएगा। और हाँ, एक रेसिपी और मैं सरप्राइज देने वाली हूँ। इस रेसिपी से आप दो रेसिपी बना सकते हैं और इस रक्षाबंधन आराम से एंजॉय कर सकते हैं। जो घर में मिल जाते हैं। और आधा से भी आधा मैंने डाल दिए हैं काली मिर्च का पाउडर। फिर आपको डालना है लाल मिर्च का पाउडर, ये भी मैंने आधा चम्मच के करीब लिया है और एक चम्मच थोड़े से कम होंगे मेरे लिए हैं जीरा के पाउडर। और ये देखिए, एक चम्मच से थोड़े से कम धनिया के पाउडर। और सभी मसालों को आपको अच्छी तरह से भून लेना है। और एक ख़ास मसाला मैं डालने वाली हूँ जिससे इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा। ये तो हो गए नॉर्मल मसाले। अब चलिए वो मसाला मैं दिखाने वाली हूँ। तो एक चम्मच आपको डाल देने हैं, ये देखिए काबली चने के जो चाट बनते हैं ना उसके मसाले डाल देना है। नहीं है काबली चने वाले चाट के मसाले या पंजाबी छोले वाले मसाले तो आप कोई भी स्पेशल मसाला डाल सकते हैं, जैसे चिकन मसाला हो गया, मटन के मसाले हो गए।
दाल मखनी के मसाले हो गए या फिर राजमा मसाले हो गए,
कोई भी मसाला आप ले सकते हैं या फिर चाहे पैकेट वाला भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और फिर मैंने हरी मिर्च को कट करके डाला है, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। और फिर इसे कलर सा अच्छा सा बिल्कुल ही अच्छा सा दिखे उसके लिए मैंने काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल दिया, लगभग डेढ़ चम्मच के करीब मैंने डाला है। इससे क्या हो जाएंगे, सब्जी में एक अलग सी जो लुक होती है ना बहुत ही ज़बरदस्त आती है और बिल्कुल ही टेस्टी भी लगती है। ये देखिए, मसाले को आपको भूनना ज़रूरी है, मसाले को अच्छी तरह से भूनना है। टमाटर भी गल जाने चाहिए, प्याज भी अच्छी तरह से पक जाने चाहिए। ये देखिए, बहुत ही ज़रूरी है भूनना। और हाँ, अभी तक अगर मेरी रेसिपी को आप देख रहे हैं और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस चैनल को लाइक भी कर सकते हैं। बहुत सारे आपने रेसिपी डाले होंगे मेरे चैनल में, देखे होंगे, लेकिन अगर इस तरीके की रेसिपी आपको बिल्कुल ही डिफरेंट साइज की पसंद है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और ये देखिए, मैंने मटर को भी डाल दिया है। अब कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। और इसमें फिर आपको हल्का सा पानी डाल देना है, जितनी आपको ग्रेवी रखनी है ना उसके अनुसार पानी डालना है। और ये देखिए, ये मटर की रेसिपी है तो थोड़े से गाढ़ी होते हैं, तो आपको ग्रेवी थोड़ी सी अगर पतली अगर रखेंगे ना तो मीडियम साइज़ के बनेंगे, तो आपको ये बात का ध्यान रखना है। और पानी अच्छी तरह से डाल के इसे अच्छी तरह से उबलने के लिए छोड़ देना है। उबलेंगे जैसे जैसे इसका जो टेक्सचर है बहुत ही अच्छा हो जाएगा। और ये देखिए उबलने के लिए मैंने छोड़ दिया है पाँच से सात मिनट, उसके बाद मैंने डाल दिया है गरम मसाला। जी हाँ दोस्तों, गरम मसाले से इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और सब्ज़ी आपकी लगभग बन के तैयार हो जाएगी। लेकिन रुकिए, अभी इसे आपको स्किप नहीं करना है क्योंकि इससे मैं एक और ख़ास रेसिपी बताने वाली हूँ। आप दोनों तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, तो कैसे करना है अब चलिए मैं वो दिखाने वाली हूँ। तो ये हो गई सब्जी की रेसिपी। अब आपको क्या करना है, थोड़े से चटकारेदार रेसिपी आपको खानी है तो आप जैसे काबुली चने के चाट होते हैं ना, बस उसी का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, चलिए मैं वो दिखाने वाली हूँ। तो ये देखिए बारीक वाले सेव डाल दिए मैंने, धनिया पत्ती डाल दी है, टमाटर डाल दिए हैं, प्याज छोटे छोटे आकार में आपको कट करके डालना है और इसे टेस्ट बढ़ाने के लिए आपको डाल देने हैं इमली के, ये देखिए जूस होते हैं ना, बस इमली को अच्छी तरह से भिगोना है, उसका इस्तेमाल करना है। टू इन वन मज़ा है। इस रक्षाबंधन अगर आपने कभी इस तरह की रेसिपी नहीं खाई है या फिर अगर आपके बहुत सारे सब्जी बना लिए हैं तो इस तरह आप एंजॉय कर सकते हैं।